नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मारे गए गुलफाम उर्फ तीसरी कसम कहानी का सारांश। यह कहानी है फणीश्वरनाथ रेणु जी की। वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। मारे गए गुलफाम phanishwar nath Renu जी की कालजयी रचनाओं में से एक है। तीसरी कसम कहानी में प्रेम की भाव प्रवणता पूरी तरलता के साथ व्यंजित हुई है। इसकी बड़ी खूबी यह है कि इसमें कहीं पर भी मर्यादा का अतिक्रमण नहीं हुआ है। दोस्तों, phanishwar nath Renu जी ने अपनी कहानी में कहीं पर भी प्रेम की मर्यादा का अतिक्रमण या उल्लंघन नहीं किया है। और तो और इसमें न तो प्रेम को लेकर बड़े-बड़े वादे किए गए हैं और न ही लंबी चौड़ी कस्में खाई गई हैं। मतलब इसमें ना तो कोई वादा है, जैसे प्रेम में लोग झूठी कस्में खा लेते हैं, बड़ी-बड़ी कस्में खा लेते हैं, वैसी कोई भी कसम इसमें नहीं खाई गई है। कहानी में प्रेम व्यक्त नहीं हुआ, बल्कि इसमें प्रेम महसूस करने वाली खुशबू है। कहानी में हीरामन और हीराबाई का विशिष्ट व्यक्ति चरित्र ही कथानक बन गया है। इस कहानी के जो प्रमुख पात्र हैं वे हीरामन और हीराबाई हैं। सार पढ़ते हैं। कहानी में मुख्य कथा हीरामन और हीराबाई की है। यह दो पात्रों की कथा है। प्रेम के धागों में बंधा एक ग्रामीण जो हीराबाई को हीरा देवी मानकर मोहित है, जबकि दूसरी तरफ नौटंकी कलाकार हीराबाई इन इस निश्चल प्रेम को लेकर दुविधा में है। इसमें प्रेम में कौन पड़ा है? हीरामन, जो हीराबाई को हीरा देवी समझ रहा है और उस पर मोहित है। हीराबाई भी उसके निश्चल प्रेम को लेकर दुविधा में है। वह सोच रही है वह इसके लायक है या नहीं है। जब हीराबाई को महसूस हुआ कि वह हीरामन के प्रेम के लिए सही हकदार नहीं है, तब अंत में हीरामन का दिल टूट जाता है। हीरामन के पास एक बैलगाड़ी है। वह एक गाड़ीवान है। देहातों में माल व मुसाफिर को इधर-उधर ले जाकर कुछ कमा लेता है। इस आवाजाही क्रम में कभी-कभी वह थोड़े लालच के फेर में फंस जाता है। एक बार वह चोरी के सामान को ले जाते पकड़ा गया। बड़ी तरकीब से वह पुलिस से बचा। इसी तरह एक बार बांस ले जाते समय बांस घोड़ा गाड़ी पर जा टकराया। इस पर घोड़ा गाड़ी वाले ने उसे खूब चाप चाबुक से मारा और गाली भी दी। इन दो घटनाओं से उसने दो कस्में खाई। एक, चोर बाजारी का माल नहीं ला देंगे और दूसरा, अपनी बैलगाड़ी में बांस भी नहीं ले जाएँगे।
हीरामन ने बाग गाड़ी की गाड़ीवानी भी की है, किंतु उसकी पीठ में आज तक ऐसी गुदगुदी नहीं हुई है। आज उसकी गाड़ी चंपा के फूल जैसी महक उठती है। हीरामन को लगता है दो वर्ष से चंपा नगर मेले की भगवती मैया उस पर प्रसन्न है। पिछले साल बाग गाड़ी जुट गई। नगद एक सौ रुपये भाड़े के अलावा चा, बिस्कुट और बंदर भालू और जोकर का तमाशा फोकट में देखने को मिला अलग से। और इस बार जनानी सवारी मिल गई। औरत है या चंपा का फूल, जब से गाड़ी में बैठी है तब से गाड़ी महक रही है। जब से ये जनानी हीरामन की गाड़ी में बैठी है तब से उसकी गाड़ी में चंपा के फूल की तरह महक उठी है। मथुरा मोहन नौटंकी कंपनी में लैला बनने वाली हीराबाई का नाम किसने न सुना था। यह हीराबाई थी जो मथुरा मोहन नौटंकी कंपनी में लैला का काम करती थी। लेकिन हीरामन की बात ही निराली है। उसने सात साल तक लगातार मेलों की लदनी लादी है, कभी नौटंकी नहीं देखी। अब जब उसने नौटंकी ही नहीं देखी तो हीराबाई का नाम उसने कभी सुना भी नहीं। गाड़ी जब पूरब की ओर मुड़ी, एक टुकड़ा चांदनी उसकी गाड़ी में समा गई। सवारी की नाक पर एक जुगनू जगमगा उठा। उसने सोचा, यह कोई डाकनिया या पिशाचनी तो नहीं है। हीरामन की सवारी ने करवट ली तो चांदनी पूरे मुंह पर पड़ी तो वह चीखते चीखते रुक गया। अरे बाप रे, यह तो परी है। फिर दोनों का परिचय हुआ। बातों बातों में हीराबाई ने परख लिया कि यह तो सचमुच का हीरा है। हीरामन को वह घटना याद आ जाती है जब वह इसी प्रकार अपनी भाभी को बंद गाड़ी में लाया था। सपना है इसी प्रकार वह अपनी दूसरी दुल्हन को लेकर आएगा। विवाह के कुछ दिन बाद ही उसकी पत्नी मर चुकी थी, तो इसीलिए वह सपना ले रहा था कि अपनी दूसरी दुल्हन को वह इसी तरह गाड़ी में लेकर आएगा। हीराबाई के प्रति हीरामन को लगाव हो गया था। वह नहीं चाहता था कि कोई और व्यक्ति हीराबाई को देखे। गाड़ी वालों को आते जाते देख वह टप्पर का पर्दा डाल देता। लेखक कहता है कि हीरामन कजरी नदी के किनारे ठहर गया। वह हीराबाई को हाथ मुंह धोने के लिए भेज देता है। हीराबाई के लौटने के बाद वह स्वयं भी नदी पर जाकर नहा धो लेता है और पास के गांव में से दही चूड़ा ले आता है। जब तक वह वापस आता है, हीराबाई जो है वह सो जाती है। वह उसे जगाता है और दोनों जलपान करते हैं। हीराबाई गाड़ी में और हीरामन दरी बिछाकर एक पेड़ के नीचे सो जाते हैं। दिन ढलने पर दोनों जगते हैं। हीरामन प्रमुख सड़क छोड़कर कनकपुर वाली सड़क पर गाड़ी मोड़ लेता है, क्योंकि यह सड़क भी फारबिसगंज जाती है। हीरामन को महुआ घटवार की कथा याद आती है।
वह दो तीन गीत भी गाता है। गीतों को गाते गाते उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं। हीराबाई उससे प्रभावित हो उसे अपना गुरु और उस्ताद मान लेती है। दोनों कानपुर पहुंचकर चाय पीते हैं। रात के पहले पहर में वे फारबिसगंज पहुंच जाते हैं। हीराबाई यहाँ सबके लिए आकर्षण का विषय बन जाती है। सब हीरामन पर छींटाकशी करते हैं। हीराबाई उसके भाड़े के पचास रुपये दे देती है, जो हीरामन को अच्छा नहीं लगता। अब हीरामन को अच्छा क्यों नहीं लगता? क्योंकि हीरामन मन ही मन हीराबाई को पसंद करने लगा था और जब वह पैसे देती है तो वो उसे अच्छा नहीं लगता। हीराबाई हीरामन को रीता कंपनी में जाकर उससे भेंट करने को कहती है। हीरामन अपने रुपयों की थैली उसे सौंप देता है। किसे? हीराबाई को, ताकि वह थैली खो न जाए, क्योंकि भीड़ भाड़ का इलाका था, उसे डर था कि कहीं कोई उसे चोरी न कर ले। नौटंकी शुरू होती है। हीराबाई को देख लोग आवाज़ें करते हैं। हीरामन के मित्रों, विशेषकर पलटदास को यह बुरा लगता है। थोड़ी सी कहा सुनी के बाद मारपीट होने लगती है। पुलिस वाले डंडे बरसाते हैं। नौटंकी का मैनेजर बीच में ही पुलिस वालों को समझा देता है कि यह लोग हमारे आदमी हैं। करीब दस दिन तक नौटंकी चलती है। वह स्वयं को भाग्यशाली समझता है। क्यों भाग्यशाली समझता है? उसे लगता है कि वह हीराबाई की सेवा में लगा हुआ है। नौटंकी खत्म होने पर हीराबाई उसका थैला लौटा देती है। वह जाने लगती है। वह हीरामन से विदा भी मांगती है और हीरामन को यह बहुत बुरा लगता है। उसने हीराबाई के साथ एक नई दुनिया की कल्पना कर ली थी। उसका सपना एक झटके में टूट गया था। अब वह तीसरी कसम खाता है कि वह कंपनी की औरत की लदनी कभी नहीं करेगा। पहली दो कस्में वह पहले ही खा चुका था। वह चोर बाजारी का माल कभी नहीं ला देगा तथा बांस की लदान भी नहीं करेगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।